Hi friends, welcome to PM Tech Solution advance Excel course. आज के इस वीडियो में हम रिव्यू टैब में आगे बढ़ेंगे, जहां पर हम जो है सीट का प्रोटेक्शन देखेंगे कि हम अपने जो भी हमारा एक्सेल का सीट है उसे कैसे प्रोटेक्ट करेंगे, हम अपने पूरे इंटायर Workbook को कैसे प्रोटेक्ट करेंगे, उसमें हम किसी भी पर्टिकुलर रेंज को कैसे प्रोटेक्ट करेंगे और वहां पर कैसे बिना पासवर्ड के भी हम जो है वहां पर एडिट कर सकते हैं और किस तरह से हम किसी भी सेल को जो है वहां पर पासवर्ड एड कर सकते हैं, उसे प्रोटेक्ट कर सकते हैं, वो सभी आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले यदि आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब जरूर करें उस भी और बेल आइकन को भी जरूर प्रेस करें, जिससे हमारे अगले आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशंस आपको सबसे पहले मिले। तो चलिए शुरुआत करते हैं। अब यहाँ पर देखिए, हमें यहाँ पर रिव्यू टैब में एक प्रोटेक्ट का ऑप्शन मिल जाता है, जहाँ पर हमें प्रोटेक्ट सीट का ऑप्शन मिलता है। इस पर जैसे आप क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आपको एक पासवर्ड मांगता है। तो यहाँ पर पासवर्ड बेसिकली क्या है, तो यहाँ पर जो भी आप पासवर्ड ऐड करना चाहते हैं तो उस पासवर्ड को यहाँ पर एंटर कर सकते हैं। जैसे यहाँ पर हमने पासवर्ड एंटर किया, ओके पर क्लिक करेंगे तो वापस आपको पासवर्ड एंटर करना होगा। ओके पर क्लिक करेंगे तो ये जो पासवर्ड होगा तो यहाँ पर जो है ऐड हो चुका है। अब यहाँ पर किसी भी सेल में यदि आप कुछ टाइप करना चाहेंगे तो आप नहीं कर पाएंगे। जैसे यहाँ पर मैं कुछ चेंजेस करना चाहता हूँ, जैसे आप टाइप करेंगे यहाँ पर आपको एक नोटिफिकेशन मिल जाएगा, एक डायलॉग बॉक्स मिल जाएगा। यहाँ पर क्या लिखा हुआ, the cell or chats you are trying to change is on protected sheet. यहाँ पर आप जो भी आप चेंज करना चाह रहे हैं वह प्रोटेक्टेड है, आपको यहाँ पर अनप्रोटेक्ट करना होगा, पासवर्ड एंटर करके इसे यहाँ पर अनप्रोटेक्ट करना होगा, तभी आप कोई भी चेंजेस यहाँ पर कर पाएंगे। तो इसी तरह यहाँ पर दूसरे सीट में जाएंगे तो यहाँ पर आप कोई भी चेंजेस कर पाएंगे, क्योंकि यहाँ पर हमारा केवल सीट प्रोटेक्ट किया गया है। तो यहाँ पर देखिए, ये इसमें जो है हमने केवल यहाँ पर सीट प्रोटेक्ट किया है, पूरे Workbook को हमने प्रोटेक्ट नहीं किया, उसमें पासवर्ड एंटर नहीं किया है। तो यहाँ पर आप इसलिए दूसरे सीट में आप जाएंगे तो वहाँ पर आप कुछ भी चेंजेस या कुछ भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन इस पर्टिकुलर सीट में हमने यहाँ पर इसको लॉक कर दिया है, पासवर्ड से प्रोटेक्ट कर दिया है, इसलिए यहाँ पर आप कोई भी चेंजेस नहीं कर सकते। यदि आप कोई चेंजेस करना चाहते हैं तो आपको सिंपली किसी भी सेल में यहाँ पर सिलेक्ट करना है और यहाँ पर अनप्रोटेक्ट सीट पर क्लिक करना है और यहाँ पर जो भी आपने पासवर्ड एंटर किया था उसे यहाँ पर एंटर करना है। तो जैसे आप पासवर्ड एंटर कर देंगे, ओके पर क्लिक करेंगे, अब यहाँ पर आप कोई भी चेंजेस या कुछ भी टाइप कर सकते हैं। जैसे यहाँ पर 65 है, यदि यहाँ पर कोई भी चेंजेस करेंगे तो यहाँ पर भी चेंज हो जाएगा। अब इसके बाद हमें दूसरा ऑप्शन मिलता है प्रोटेक्ट Workbook पर। तो यहाँ पर आप Workbook पे पूरे इंटायर Workbook को जो है प्रोटेक्ट कर सकते हैं। तो उसके यहाँ, उसके लिए यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको पासवर्ड एंटर करना होगा। तो जो भी आप पासवर्ड एंटर करेंगे, जैसे यहाँ पर हमने पासवर्ड एंटर किया, ओके पर क्लिक करेंगे, वापस आपको पासवर्ड एंटर करना होगा, तो यहाँ पर ओके पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर देखिए पूरा हमारा Workbook जो है प्रोटेक्ट हो चुका है। तो यहाँ पर देखिए जब हम Workbook को प्रोटेक्ट कर लेते हैं तो यहाँ पर आप कोई भी यहाँ पर टैब इंसर्ट नहीं कर पाएंगे, कोई भी और भी सीट और एक्स्ट्रा जो यहाँ पर ऐड नहीं कर पाएंगे। लेकिन यहाँ पर आप कुछ भी टाइप कर सकते हैं, किसी भी तरह का यहाँ पर चेंजेस कर सकते हैं, क्योंकि आपने सीट टाइप नहीं किया, यहाँ पर सीट को लॉक नहीं किया है, यहाँ पर हमने केवल Workbook को जो है यहाँ पर प्रोटेक्ट किया है, वहाँ पर उसको पासवर्ड दिया है। इसलिए यहाँ पर आप केवल जो है नया सीट ऐड नहीं कर पाएंगे, आप कोई भी एडिट यहाँ पर कर सकते हैं। तो उसके लिए यदि आपको सीट को लॉक करना है, पासवर्ड लगाना है, तो यहाँ पर आपको प्रोटेक्ट सीट पर क्लिक करना होगा।
अब यहाँ पर Workbook को अनप्रोटेक्ट करना है, यहाँ पर पासवर्ड रिमूव करना है तो वहाँ पर जो भी पासवर्ड आपने एंटर किया है उसे एंटर करेंगे, ओके पर क्लिक करेंगे तो ये जो आपका Workbook लॉक था वह अनलॉक हो जाएगा। उसके अलावा यहाँ पर हमें प्रोटेक्ट सीट में और भी ऑप्शंस यहाँ पर देखिए, जब आप पासवर्ड एंटर करते हैं यहाँ पर हम आपको दिखाते हैं, जैसे हमने पासवर्ड यहाँ पर एंटर किया और यहाँ पर आपको देखिए यहाँ पर ये दो सेल तो आपको सिलेक्ट करके ही रखना है हमेशा, ये हमेशा ऑन रहेगा। उसके अलावा यहाँ पर आप फॉर्मेट सेल, फॉर्मेट कॉलम, ये बेसिकली ये अलाउ होता है। जब भी आप पासवर्ड इंटर करते हैं तो ये अलाउ कर सकते हैं। जैसे कोई भी सेल यदि फॉर्मेट किया गया तो उस फॉर्मेटिंग को आप चेंज कर सकते हैं। आ, कोई भी कॉलम यदि फॉर्मेट किया गया उसे चेंज कर सकते हैं। यहाँ पर फॉर्मेट रो यदि है कोई तो उसमें आप चेंजेस कर सकते हैं। इंसर्ट यदि कोई कॉलम आप इंसर्ट कर सकते हैं, कोई भी रो आप इंसर्ट कर सकते हैं। जैसे यहाँ पर इतने ऑप्शन हमने एंटर कर दिया, ओके पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको जो भी कंफर्म पासवर्ड है उसको एंटर करना है, ओके पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर देखिए आप कोई भी चेंजेस यहाँ पर नहीं कर पाएंगे, लेकिन यहाँ पर जो इसका फॉर्मेटिंग है वह चेंज कर सकते हैं। जैसे यहाँ पर येलो कलर है, यदि आपको कोई और कलर चेंज करना है तो यहाँ पर आप कलर को चेंज कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए कोई भी कलर यहाँ पर चेंज कर सकते हैं, लेकिन आप हेडिंग चेंज करना चाहेंगे तो वो आप नहीं कर पाएंगे। यहाँ पर हमने केवल फॉर्मेटिंग अलाउ किया है कि आप केवल यहाँ पर फॉर्मेटिंग अलाउ कर सकते हैं। उसके अलावा यहाँ पर आप एक कॉलम ऐड कर सकते हैं, राइट क्लिक करेंगे, इंसर्ट पर क्लिक करेंगे तो कोई भी कॉलम यहाँ पर ऐड कर पाएंगे, लेकिन कॉलम को आप डिलीट नहीं कर पाएंगे क्योंकि वहाँ पर हमने डिलीट कॉलम का ऑप्शन नहीं चूज़ किया था। तो यहाँ पर आप जो भी वहाँ पर अलाउ करेंगे यूज़र को, यदि आपने पासवर्ड दे करके किसी को सेंड किया है कि वह उस पर काम करना चाहता है तो यहाँ पर यदि आपने पासवर्ड उसको दिया है तो ही आप काम कर पाएंगे। यदि आपने पासवर्ड नहीं दिया है उसके अलावा तो यहाँ पर जो भी आपने अलाउ किया है बस वही काम यहाँ पर वो कर सकते हैं। तो यहाँ पर इंसर्ट कॉलम का ऑप्शन दिया है तो केवल इंसर्ट कर सकते हैं। इंसर्ट कॉलम का भी एक शॉर्टकट की होता है कंट्रोल प्लस, वो आप करेंगे तो कॉलम को आप इंसर्ट कर सकते हैं। लेकिन यदि आप डिलीट करना चाहेंगे यहाँ पर राइट क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए डिलीट कॉलम जो है यहाँ पर आपको डिसेबल मिलेगा। तो आपको यदि उसे इनेबल करना है तो आपको पासवर्ड वापस से इंटर करना होगा। रिव्यू टैब में जाएंगे तो यहाँ पर सीट को जो है अनप्रोटेक्ट करना होगा, पासवर्ड रिमूव करना होगा। तो यहाँ पर आपने जो भी पासवर्ड इंटर किया उसे इंटर करेंगे, ओके पर क्लिक करेंगे तो जो पासवर्ड है वह रिमूव हो चुका है। तो अब आप इसे डिलीट कर सकते हैं, ठीक है, यहाँ से अब आप डिलीट कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए और भी ऑप्शंस यहाँ पर हमें मिल जाते हैं। जैसे हमने यहाँ पर formatting column, format row, format row, format column, insert column और इंसर्ट रो पर क्लिक किया था। उसी तरह यहाँ पर देखिए डिलीट रो का भी ऑप्शन मिल रहा है। जैसे हमने रो को इंसर्ट किया उसी तरह यहाँ पर यदि हम इसको सिलेक्ट करके रखेंगे रो को भी हम डिलीट कर पाएंगे। उसी तरह यहाँ पर भी और भी ऑप्शंस मिल जाते हैं जिसका आप यूज कर सकते हैं। यदि आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें, उस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसी तरह इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। Thank you so much for watching this video.